दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम आज की बात में आपका स्वागत है। अब तक हम लोगों ने पिछले दो तीन दिन में जो अयोध्या के राम मंदिर निर्माण अभियान का जो पूरा आंदोलन रहा, उसके एक बहुत परिचित चेहरा, सुपरिचित चेहरा जो नरेंद्र गिरी जी थे। नरेंद्र गिरी जी निरंजनी अखाड़ा के सुप्रीमो यानी सबसे बड़े महंत, और उनकी एक और विशेषता थी कि वो जो Baghambari Math है इलाहाबाद की, उस मठ के भी वो सुप्रीमो थे और ये अखाड़ा परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी थे। अखाड़ा परिषद के बहुत महत्वपूर्ण वो पद माना जाता है इस तरह के जो धार्मिक जो संस्थाएं हैं उनकी। तो उनकी एक तरह से मौत हो गई और मौत का कारण आत्महत्या बताया जा रहा है, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, ये आत्महत्या नहीं है, ये हत्या है। बहरहाल हम इस विवाद में बिल्कुल नहीं जाएंगे कि वो उनकी आत्महत्या है या हत्या है। ये पुलिस का काम है, ये खोजबीन करने वाली संस्थाओं का काम है। दोस्तों, पहली बात तो यह है कि ये जो हमारे देश में जो संत महात्मा, मठाधीश, बाबा, डेराधीश, ये नाना प्रकार के जो पदधारी लोग हैं जो धर्म के नाम पर या कर्मकांड के नाम पर या कोई संप्रदाय के नाम पर काबिज हैं, और आमतौर पे मैं सभी धर्मों में इस तरह की मठाधीशी है, लेकिन चूंकि अपने देश में हिंदू कहे जाने वाली जो पद्धति है या जो धर्म है वो सबसे बड़ा है, सबसे अधिक जो लोग आ, माने जाते हैं अपने सेंसस में वो हिंदू धर्मावलंबी हैं। तो इनके जो जितने मठ और डेरे या इस तरह के जो बहुत सारे आश्रम हैं, उनकी जो स्थिति अगर आप देखिए तो आज के दौर में एक बड़े सवाल खड़ा करती है कि आखिर ये जो आपराधिक घटनाएं इन मठों में, इन डेरों में, इन आश्रमों में, में कई बार होती हैं, कई बार उनकी खबरें छपती हैं, कुछ लोग अभी भी जेल में हैं, हम नाम क्या लें, आप तो नाम जानते ही हैं, बड़े उल्लेखनीय नाम थे, बड़े सम्माननीय नाम थे, लेकिन किसी पर हत्या का मुकदमा दर्ज है और किसी पर इससे भी हत्या से लेकर के और तमाम तरह के कुकर्म के मामले दर्ज हैं और उनमें कई जो हैं इस वक्त भारत की विभिन्न जेलों में पड़े हुए हैं, ऐसे भी लोग हैं। तो इन तमाम घटनाक्रमों को रिपीट किए बगैर मैं ये आज की तारीख में जो सबसे बड़ी खबर जो इलाहाबाद से आई और पूरे देश में छा गई, टेलीविजन चैनलों में तो सब कुछ पीछे हो गया और यही खबर सबसे बड़ी बन गई कि आखिर जो नरेंद्र गिरी साहब जिनके आत्महत्या की बात या जिनकी हत्या की बात कही जा रही है, खोज का विषय है। आखिर ये क्या वजह थी? इतनी बड़ी जायदाद के मालिक उनका मठ रहा है, इतना बड़ा, कितनी संपदा उस जायदाद उस उस मठ के पास है कि इसका कोई अंदाजा नहीं, क्योंकि अपने देश में जो इस तरह के आश्रम हैं, डेरे हैं या धार्मिक जो मठ हैं, इनकी कोई ऑडिट नहीं होती है। कारखानों की ऑडिट हो सकती है, किसी छोटे सी वेबसाइट, छोटी सी वेबसाइट के ऑफिस की ऑडिट हो जाती है, इनकम टैक्स का सर्वे हो जाता है, किसी मुलाजिम जो साधारण मुलाजिम है उसके यहाँ भी पहुंच जाती हैं सारी टीमें। लेकिन क्या मजाल कि अपने देश में जो हजारों लाखों सैकड़ों आ, मतलब हजार की जो बड़ी बड़ी जायदाद वाले लोग हैं, सैकड़ों हजार, ये सैकड़ों हजार, तो उनके बारे में कोई इस तरह का ऑडिट नहीं होता है, उनको टैक्स भी नहीं देना पड़ता है। जब वो स्वयं ईश्वर के प्रतिनिधि हैं, ईश्वर के एजेंट हैं, गॉड्स एजेंट, तो जब गॉड के एजेंट हैं तो फिर उनको क्यों टैक्स देना पड़ेगा? ये काम तो मजदूर का है, ये काम कर्मचारी का है, ये काम किसी दूसरे लोगों का है, खासकर कारोबारी लोगों का है कि वो इस तरह का टैक्स भरें। जो लोग सीधे जनता को ईश्वर से जोड़ रहे हैं उनका भला ये क्या काम है कि वो टैक्स दें। लेकिन वो लैंड क्रूजर पर चल सकते हैं, वो सेवन स्टार सुविधाओं के बीच में जी सकते हैं, वो चार्टर प्लेन, चार्टर हेलीकॉप्टरों में जा सकते हैं। उनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं इतनी लहराएंगी जो बम्बे मुंबई में जो समुद्र तट है उससे भी ज्यादा लहरें उनके दिल और दिमाग में उठेंगी, आप कल्पना नहीं कर सकते। अभी बताया जा रहा है कि नरेंद्र गिरी जी के जो शिष्य Anand Giri, जो स्वयं संभवतः चाहते थे कि वो भविष्य में उनके उत्तराधिकारी बने, वो बड़े शौकीन आदमी बताए जाते हैं, बहुत जेवरात पहनते हैं। मैंने तो बप्पी लहरी साहब को, जो एक बहुत अच्छे गायक हैं, और उनके बारे में सुना था कि वो बहुत जेवरात पहनते थे, हीरे मोती सोने चांदी तरह तरह के लटकाए रखते थे, और मैं देखता भी था तस्वीरों में। तो आ, लेकिन ये इनके बारे में भी कहा जाता है कि ये उत्सव में उल्लास के आ, किसी आ, मौके पर कहीं भी पहुंचते हैं तो कई बार इनको जेवरातों में लोग देखते हैं, बहुत अच्छे कपड़े, बहुत ही ढंग से पेश आना, आई मीन इतने ढंग से कि लगे कि कोई बहुत ही दिव्य व्यक्ति आ गया है। ये ऑस्ट्रेलिया की इनकी यात्रा और ऑस्ट्रेलिया में इनको लेकर जो विवाद हुए, हालांकि उसमें ये बरी हो गए, लेकिन उसको लेकर भी बहुत सारी कहानियां अब आ रही हैं। उस वक्त भी थोड़ी बहुत कहानियां आई थीं। तो नरेंद्र गिरी पर जो आरोप लगे हैं या नरेंद्र गिरी के और और कुछ एसोसिएट्स पर जो लगे हैं, उनमें कुछ गिरफ्तार हैं और अभी उनको जो गिरफ्तारी उनकी हुई है, अभी ये कहा नहीं जा सकता है कि वो वाकई गंभीर आरोपी हैं, वो वही लोग इन इनकी हत्या या इनकी आत्महत्या के पीछे एक फैक्टर हैं अपने महंत साहब की, या कोई और लोग हैं। जो एक्चुअली जो आत्महत्या के बारे में जो कहा जा रहा है सुसाइड नोट, उसको लेकर भी अब मठ के अंदर ही आवाज़ें उठने लगी हैं और कहा जाने लगा है कि ये जो नोट है, सुसाइड नोट, ये फर्जी है।
अब क्या सच है हम इस पर नहीं जाएंगे, लेकिन ये जो घटना है दोस्तों, ये पहली घटना नहीं है। स्वयं उस मठ में भी, उस मठ में भी कुछ मौतें रहस्यमय ढंग की हुई हैं पहले, और 2019 में एक मठ, एक, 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 एक मौत हुई थी, बहुत ही रहस्यमय मौत, वो भी बहुत प्रमुख व्यक्ति थे। और इसके अलावा भी कुछ एक ऐसी मौतें हुई। दूसरे जो डेरे, दूसरे जो आश्रम, दूसरे जो और जो इस तरह के फाइव स्टार या यूं कहा जाए कि बहुत धन संपदा, ज़्यादा चल अचल संपत्ति रखने वाले जो बहुत सारे डेरे हैं, वहाँ भी इस तरह की घटनाओं की कोई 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 कमी नहीं रही है। आप अगर देखें, अगर आप फेहरिस्त निकालें तो हरियाणा से लेकर पंजाब और उत्तर प्रदेश में इस तरह के जो डेरे हैं, दूसरे कर्नाटक में भी आप देखिए, कर्नाटक में भी इस तरह के बहुत सारे आश्रम हैं। क्या इन डेरों, इन मठों, इन आश्रमों की संपत्तियां, चल और अचल जो संपत्तियां हैं, वो कहाँ से आई, उनका क्या मतलब वजूद क्यों है, कैसे है, कौन उसका संचालन कर रहा है, उससे जो उत्पाद निकल रहे हैं या उससे जो फायदा पहुंच रहा है आश्रम को, चाहे वो ब्याज की शक्ल में हो या इन्वेस्टमेंट की शक्ल में हो या कारोबार बढ़ाने की शक्ल में हो। जैसे ये भी आया है कि जमीनें बेची जाती हैं, जायदादें बेची जाती हैं, जायदाद खरीदी जाती है, तो आखिर ये आश्रमों और मठों और डेरों की संपत्ति में जो एक विस्फोटक जो इजाफा होता है, उसके लिए कौन जवाबदेह है? क्या उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी है? क्या समाज का उस पर कोई हक है या सिर्फ उन लोगों का हक है जो इन मठों के मालिक हैं, जो मठों की जमीन जायदाद पर काबिज हैं, सिर्फ इसलिए कि वो नॉमिनेटेड हैं या तथाकथित उनकी, उनके जो आश्रम के लोगों ने उनका चयन कर दिया है? दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि भारत में जो मेजॉरिटी कम्युनिटी, मेजॉरिटी जो रिलीजियस कम्युनिटी है हिंदू, इसके अंदर भी सुधार की बहुत जरूरत है, धार्मिक सुधार की, जो भारत के संविधान के बनने के दौर में नहीं करने दिया गया। जो कुछ किया गया वो डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब के ठोस प्रयासों से किया गया, उसमें भी काफी कटौती की गई। तो हिंदू कोड बिल से लेकर के और जो हिंदू कोड बिल पर अनेक आपत्तियां कांग्रेस के टॉप लीडर्स ने उठाई थी, जो संविधान सभा के बड़े बहुत ही मजबूत सदस्य थे, बहुत ही प्रभावशाली सदस्य थे, और तब जाकर बहुत सारी चीजें कर्टेल हुई और कुछ चीजों की एक्सेप्टिव को एक्सेप्ट किया गया। लेकिन डॉक्टर बी आर अंबेडकर बहुत सारे सुधार चाहते थे और इस तरह का सुधार मैं समझता हूं कि आज की तारीख में जरूरी भी है। लेकिन क्या उसके लिए आर्थिक सुधार करने वाली हमारी सरकार, जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के बहुत सारे धर्म ऐसे हैं जहां वो सुधार करती है। अभी हाल ही में हमने देखा कि मुस्लिम कम्युनिटी के तीन तलाक से लेकर और कई उस, इस तरह के मामलों में सुधार के बड़े कदम उठाए गए और पार्लियामेंट से तुरंत उनकी सैंक्शन हो गई, मंजूरी भी मिल गई। लेकिन हमारा कहना है कि आज तक ठीक से हिंदू धर्म के विभिन्न आचारों को लेकर, विचारों को लेकर, संस्थाओं को लेकर, संस्थाओं के संचालन को लेकर, प्रबंधन को लेकर, मंदिरों में कौन पुजारी होगा, मठों में कौन कैसे रहेगा, कोई डेमोक्रेसी का मतलब है इस डेमोक्रेटिक कंट्री में कि नहीं उन मठों और डेरों के लिए, इसके बारे में किसी सरकार ने सोचा नहीं। न तो कांग्रेस की सरकार ने, न तो मौजूदा सरकार ने। मौजूदा सरकार अपने को धर्म की बड़ी समर्थक मानी जाती है, वो कहती है कि धर्म की जय हो होनी चाहिए। तो मैं ये समझता हूं कि भारत के संविधान में तो माना यह गया है कि राज्य का धर्म से उस तरह से रिश्ता नहीं रहेगा, सभी धर्मों के प्रति उसका नजरिया एक सा होगा। लेकिन मौजूदा सरकार कुछ अलग ढंग से सोचती है। तो अगर अलग ढंग से सोचती भी है तो उस धर्म के प्रति उसकी वचनबद्धता क्यों नहीं कानूनी जो तौर तरीके हैं उसमें जाहिर होती है, क्यों नहीं अपने धर्म को खूबसूरत बनाना चाहती है मौजूदा सरकार? जिस धर्म की वो वकालत करती है, जिस धर्म के लिए मंदिरों के निर्माण की वो बार बार बात करती है, कुछ लोग जब डिमोलिश कर देते हैं किसी जगह को, किसी दूसरे धर्म के उपासना स्थल को, तो वहां सरकार स्वयं चली जाती है शिलान्यास कराने। तो ऐसे में क्या ये सरकार की जवाबदेही नहीं है कि अपने प्यारे धर्म को ज्यादा सुंदर बनाए, ज्यादा मानवीय बनाए, ज्यादा डेमोक्रेटिक बनाए? और अगर वाकई वो समझती है कि वाकई सुंदर और डेमोक्रेटिक बनना चाहिए अपना धर्म, तो सुधार के कदम क्यों नहीं उठाती? इतने वर्षों से डेरों आश्रमों पर एक से एक बाबाओं का कब्जा रहा है, जिनकी कुख्यात छवि पूरे देश के परदेश तक चली गई, जिन पर हत्या से लेकर बलात्कार तक के गंभीर मामले हैं और जिनमें कन्विक्शन तक हुआ है कईयों पर। क्या कारण है कि किसी मंदिर में कोई दलित जाता है तो उस पर फाइन किया जाता है? अभी मैंने उत्तराखंड के बारे में पढ़ा कि कुछ साल पहले की बात है, चकराता के पास एक मंदिर में एक दलित प्रवेश कर गया, उस पर भी बीस एक हजार रुपए के फाइन लगे थे, पिटाई भी की गई थी, लोगों ने धरना दिया। उस समय की मुख्यमंत्री हरीश रावत ने जाकर निगोशिएट किया और दलित समाज के साथ उन्होंने मंदिरों में प्रवेश भी कराया उनको। तो क्या हमारे देश में दलितों के प्रवेश को लेकर, दलितों के पुजारी बनने को लेकर, पिछड़ी जातियों के लोगों को बड़े-बड़े मंदिरों में पुजारी बनने को लेकर क्यों नहीं एक कानून पास किया जाता है? क्यों नहीं इस तरह का सुधार किया जाता है? आखिर हमारे संविधान में, हमारी डेमोक्रेसी में सिर्फ एक वर्ण के, एक जाति के, एक ही परिवार के कई लोग जो बारी-बारी से उत्तराधिकारी बने मुख्य पुजारी बनने का, इसका क्या औचित्य है आज की तारीख में? तो ये बड़ा प्रश्न है। और चलते चलते दोस्तों, चूंकि मामला हमने इलाहाबाद से शुरू किया, Baghambari Math के जो मठाधीश हैं उनकी आत्महत्या या हत्या से, तो हमारा इस पर केवल तीन सवाल है।
और पहला सवाल यह है कि यही कि जो आश्रम अध्यात्म के बड़े अड्डे माने जाते हैं, उनको वाकई आध्यात्मिक क्यों नहीं बनाया जाता? वो कारोबार के अड्डे क्यों बन गए हैं? और अगर कारोबार के अड्डे वो हैं तो उनके साथ कारोबारी ढंग से ट्रीटमेंट क्यों नहीं किया जाता? मेरा कहना है कि ऑडिट क्यों नहीं होता, टैक्सेशन क्यों नहीं उन पर होता? क्या वजह है? हजारों करोड़ की अगर संपत्ति किसी किसी आश्रम के पास है, सैकड़ों करोड़ की संपत्ति किसी के पास है, लैंड क्रूजर पर चलने वाले मठाधीश हैं, तो क्यों नहीं उनको टैक्स के दायरे में लाया जाए? क्यों नहीं उनको, उनकी संपत्तियों को ऑडिट किया जाए? दूसरा है कि मौजूदा घटना को लेकर इतने सारे विवाद हैं, फिर अपने देश की सरकार हर बात में सीबीआई की बात करती है। इस घटना में सीबीआई या सुप्रीम कोर्ट के या हाई कोर्ट के किसी सर्विंग चीफ जस्टिस या जज माननीय न्याय न्याय न्यायाधीश की अगुवाई में क्यों नहीं एक कमीशन गठित करती जिससे कि पता चल सके कि ये आश्रम के मठाधीश का या या उस मठ के मठाधीश की हत्या या आत्महत्या के पीछे वजह क्या है? कहीं ये संपत्तियों का मामला तो नहीं है, कहीं ये कुछ और मामला तो नहीं है। और बिल्कुल अंत में दोस्तों, तीसरी बात जो मैं बार बार कह रहा हूं कि इस पूरे प्रकरण में हमारी सरकार पारदर्शिता की बात हर बार करती रहती है कि पारदर्शिता होनी चाहिए, तो इस मामले में पारदर्शिता क्यों नहीं है? जो इस तरह के धार्मिक संस्थान हैं उनमें ट्रांसपेरेंसी क्यों नहीं है? अगर कोई उत्तराधिकारी चयन हो रहा है तो कैसे चयन हो रहा है, किसका? कहीं वो आपराधिक पृष्ठभूमि का व्यक्ति तो नहीं है, कहीं उसकी महत्वाकांक्षाएं तो नहीं है। मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को तो खास तौर पे इस पर सोचना चाहिए, क्योंकि वो इसी पृष्ठभूमि से आकर के राज्य के मुखिया बने हैं। एक मुख्यमंत्री हैं और धर्माधिकारी भी हैं, वो एक मठ के मठाधीश भी हैं। उनका ये फर्ज बनता है कि वो तो कहते हैं कि हम राम राज ला रहे हैं, तो राम राज में आखिर ये हत्या हो गई या आत्महत्या हो गई, जो भी हुई है, ये बहुत ही निंदनीय है, बहुत ही बहुत बुरी और बहुत निगेटिव घटना है कि उन जैसे योगी जी के महाराज के राज में और उन्हीं के परंपरा के एक व्यक्ति जो मठाधीश हैं उनकी हत्या या आत्महत्या हो रही है, मजबूर हो रहे हैं वो, इसके लिए क्यों हो रहे हैं? तो इसकी एक ट्रांसपेरेंट ढंग से मुझे लगता है कि इस पर सारा का सारा मामला एक श्वेत पत्र लाया जाना चाहिए, उस पूरी उस पूरे मठ के बारे में, जमीन जायदाद के सारे उसके खरीद बिक्री के सारे ब्यौरों के मामले में, और देखा जाना चाहिए कि इसके पीछे क्या कहानी है। तो आज बस इतना ही, लेकिन मेरी अंतिम बात जरूर ध्यान रखिए कि धार्मिक आर्थिक सुधार होता है, प्रशासनिक सुधार होता है, पुलिस में सुधार होता है, जुडिशरी में सुधार होता है, धार्मिक जो दूसरे माइनॉरिटी कम्युनिटी के हैं, अकालियों अकाली मोर्चों ने तो गुरुद्वारा प्रबंधन का सुधार किया और जबरदस्त ढंग से सुधार किया। अभी भी बहुत सारे उसमें कमियां जरूर हैं, लेकिन आज की तारीख में देश में सबसे अगर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स कहीं हुआ रिलीजियस संस्थाओं का, तो वो सिखों ने किया। तो क्यों नहीं हिंदू धर्म के लोग जो इतने बड़े आकार में हैं, इतनी बड़ी आबादी में हैं, क्यों नहीं अपने धर्म का एक धार्मिक सुधार अभियान चलाते हैं? नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।